Indian constitution and constitution of India के बीच के डिफरेंसेस को ट्रेस करने के बजाय हमारा एम्फेसिस होगा कि इनकी अपनी अपनी डिस्टिंक्ट यूनिकनेस क्या है। indian constitution जिसका अर्थ है सुप्रीम एंड फंडामेंटल लॉ, हमारा संविधान जो संप्रभु भारतीयों का क्रिएशन है, उनकी इच्छाओं की अभिव्यक्ति है। अर्थात यह न तो बाहरी इंटरफेरेंस का परिणाम है और न ही किसी बाहरी सत्ता का भारतीयों पर आरोपण। अगर इसे हम एक एग्जाम्पल के साथ देखें तो हम भारत के लोगों ने 26 नवंबर 1949 को इसे इनेक्ट, अडॉप्ट और आत्म अर्पित किया। अगर इसकी प्रकृति की अधिक स्पष्टता हमें देखनी हो तो हमें इसे 1935 के भारत शासन अधिनियम के साथ कंपेयर करना होगा। 1935 का भारत शासन अधिनियम जो ब्रिटिश पार्लियामेंट की भारतीयों के लिए कोई गिफ्ट नहीं, क्योंकि इसके पीछे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का अपना एक स्ट्रगल रहा है, लेकिन ये भारतीयों पर एक आरोपित दस्तावेज है, क्योंकि इसका नेचर इंडियन नेशनल मूवमेंट की स्पिरिट के अनुरूप नहीं है। इसी प्रकार constitution of india, जिसका अर्थ है एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट जो भारत को एक नवीन आकार दे रहा है, उसे ट्रांसफॉर्म कर रहा है। अगर इसे हम एक कंटेक्स्ट में समझने का प्रयास करें तो हमारी समझ बेहतर होगी। भारत के संविधान का एसेंस, उसकी स्पिरिट, उसकी सोल अर्थात उद्देशिका के ऊपर ही लिखा है द constitution of india, एवं इसमें संविधान के दर्शन, सिद्धांतों, आदर्शों एवं मूल्यों को समाहित किया गया है, जिनका उद्देश्य है हमारे फाउंडिंग गार्जियंस के ड्रीम्स के अनुरूप नवीन भारत का निर्माण।